नमस्कार दोस्तों मैं सुमित मिसरा स्वाइद करता हूँ एक बाद फिर से आप सभी का MZT Education ने Exit Polls आ चुके हैं और इन Exit Polls को जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Exit Poll होता क्या है Exit Poll क्या है, Opinion Poll क्या है, अंतिम चुनावी परणाम क्या होते हैं, कितना ये authentic होता है, realistic कितना होता है ये सब हम लोग जानेंगे आज की इस वीडियो में साथी साथ में सभी का एक सार आपको यहां पर मिल जाएगा कि किसने क्या-क्या अनुमान लगाए हैं तो चलिए सबसे पहले तो समझते हैं, ये exit poll होता क्या है, क्यों इसको लेकर के इतनी चर्चाहे रहती हैं, उसके बाद हम लोग जानेंगे कि किसका क्या अनुमान है तो दोस्तो exit poll जो है, नाम से इसपस्ट है, जब लोग exit होते हैं चुनाव से voting करकर के, तो उनसे poll कराया जाता है, उनसे पूछा जाता है कि भाई किसको vote दिये, पहले तो directly पूछा जाएगा, अगर directly बता देते हैं, जो core voter होते हैं वो तो directly बता देते हैं कि हमने इनको vote दि जाते हैं, तो मतलब कुछ questions का अपना एक ये series बना करके ले गए रहते हैं, directly और indirectly, दोनों प्रकार से लिया जाता है question, उनके answer पूछे आते हैं, और फिर उनको analysis किया जाता है उन agencies के दोरा, और फिर बाद में exit poll जारी किया जाते हैं, लेकिन इसकी सुरुआत अभी से नहीं लोगों की rise आने के लिए सुरुआत की थी, फिर आगे चल करके 1930-1940 के दसक में, ब्रेटेन, कनाड़ा और भी बहुत सारी European countries में भी होने लगे exit poll, डेनमार्क वगरा में, फिर धिर धिर ये प्रचलन आ गया, लेकिन कहा जाता है कि 1967 में, 1967 में, पहली बार एक विस्तिर तौ यहां बननी सुरु हो गई, जो exit poll पर ही काम करती हैं, तो यहां पर भी भारत में अगर बात करें, तो भारत में 1980 में सुरुआत हुई, 1980 की दसक में, Indian Institute of Public Opinion नाम से एक संस्था थी, और उसने सबसे पहले सुरुआत की, Eric D. Costa, इन्होंने सबसे पहले भारत में सुरुआत की फिर धीरे धीरे प्राइबेट एजनसियां भी, प्राइबेट प्लेयर्स भी इसमें सामिल होने लगे, और फिर जो प्राइबेट सैटेलाइट चैनल है, उनकी मदद से यह जारी होने लगा, आगे चल करके, एक डेडिकेटेड रूप से एजनसियां बन गई, कमपनियां बन गई, जो केवल जिनका काम चुनावरों में, लोगों की राय लेना, लोगों की उपीनियन लेना, लोगों के एकजिट पोल का ही विसलेशन करना हो गया, बहुत सारी ऐसी कमपनियां है, तो ये सब कमपनियां जो हैं, वो किसी निउज जब लोग voting करकर के निकल रहे होते हैं तो उनसे पूछा जाता है questions पूछे जाते हैं अब ये questions की list ये लोग पहले से तयार करके ले गए रहते हैं इसमें कुछ direct कुछ indirect type के questions आते हैं आप देखते हैं जैसे public कैसे मिली उनसे अगर question पूछा गया पहले directly किसको vote दिये तो बहुत सारे लोग होते हैं जो नहीं बताते हैं कि किसको vote दिये वो कहें हम दे दिये हैं तो फिर उनसे पुछाता है मुद्धा क्या था आप किस मुद्धे पर दिये अगर तब भी नहीं तो उनसे कुछ इधर उधर के cross question पूछ करके इधर उधर की कुछ अगर कमियां बता करके खूबियां बता करके कुछ उनकी राय लेने की कोशिस की जाती है और इस प्रकार से निकलता है ये exit poll फिर वो जो अंसस आय रहते हैं उनको team बैठती है पूरा analysis करती है उसके बाद ये सारा data store करके रखा जाता है जैसे ही अंतिम दिन का चुनाओ प्रक्रिया समाप्त होता है मतलब अंतिम दिन की voting खतम होती है जब उसके आधे गंटे के बाद ही ये सभी news channel और सभी जो news media जिनके साथ tie up करके जारी कर रहे होते हैं ये सब मिल करके exit poll जारी करना सुरू कर द तब लोगों की राय ली जाती है सभाएं हुई जगा जगा पर आप देखते हो जो डिबेट होती है पप्लिक मीटिंग होती है उन सब में लोगों की opinion जानी जाती है कि यहां पर क्या माहौल क्या है ठीक है लेकिन जानते हो बहुत सारी जगों पर लास्ट टाइम पर वोट क्यों जारी करता एक्जिट पोल से ही सब लगा लेते एक्जिट पोल बहुत बार गलत भी हो जाते हैं क्या होता है कि बहुत सारे hidden voters रहते हैं वो बताते नहीं है कि किसको वोट दिये silent voters जिने कहते हैं तो जब ऐसी situation आती है तो बड़े-बड़े news agencies हैं या कहें कि यह survey करान agencies tie up रहता है और यह सब उनके साथ tie up करके ही अपना exit पोल जारी करती हैं जैसे हैं चुनावे पर के लिए समाप्त होती है उसके आधे गंटे बाद जारी करना शुरू कर देती हैं तो जैसे अगर मैं बताऊं कि अभी के time पर शुरुवात तो एक company से हुई थी अभी के time पर कोई सरकारी news media या news agency जो है वो जारी नहीं करती है अब आपको press information bureau जो है exit पोल जारी करे तो वो नहीं करती है ठीक है private company यह प्राइबेट एजंसियां ही यह exit पोल जारी करती है और उन्हीं के जो होते हैं जो team members होते हैं वो जा जा करके survey किये रहते हैं तो जैसे कुछ प्रम यह आपका आजस्ता क्वालों का है तो मतलब इनके साथ मिल करके जैसे इंडिया टूडे रिपब्लिक भारत टाइम्स नाओ इंडिया टीवी ंडी टीवी न्यूज नेशन यह सब इनके साथ टाइब की रहती हैं और जैसे ही सब समाप्त होता है तो यह अपना exit पोल जारी किये हुए हो कुछ लोग एक लाख लोग के साथ करते कुछ दो लाख कुछ तीन लाख इससे बहुत जादा नहीं मतलब आइसा आप नहीं समझोगे कि करोडों लोगों से बात किया ऐसा नहीं होता है करोडों लोगों से बात करने की ज़रूद भी नहीं पड़ती है और नह सवाल भी डिपेंड करते हैं अब बहुत सारे जंसियां जो है वो प्रो गौवर्मेंट मानी जाती हैं मतलब वो कुछेंगी जो क्रॉस कुछेंगी तो वो उसमें अलग तरीके से पूछेंगी इस प्रकार से पूछेंगी जैसे कि उनको यह निकालना हो कि सरकार कितनी करती हैं इस वज़ा से भी कभी-कभी जो सर्वे का जो रिजल्ट आता गड़बर हो जाता है तो सर्वे में पूछय आने माले सवाल भी बहुत माइने रखते हैं सर्वे की रेंज क्या है मतलब जो सर्वे किया गया है वो कहां तक पहुंचा है ऐसा तो नहीं है कि केवल अग्जिट पोल्स तयार किये जाते हैं। उनको उतना अथंटिक माना जाता है। अब इसमें जैसे कि मैंने बताया आपको डारेक्ट और इंडारेक्ट कुश्यंस पूछे जाते हैं। डारेक्ट पर अगर जवाब नहीं आया तो इंडारेक्ट ली कुशन पूशी जाते हैं अब आते हैं हम लोग exit poll 2024 पर कि इस वाले exit poll में किसने क्या अनुमान लगाया है किन-किन media agencies ने क्या-क्या अनुमान बताया है मोटा-मोटा यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ राज-जिवार मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ obviously क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो फालतु में लंबा करने कोई मतलब नहीं है यहाँ पर केन सरकार हम लोग जानना चाहरे हैं कि किस की बनने वाली है और किसने क्या अनुमान लगाया हुआ है तो इसके लिए आप देखो यहाँ पर यह जो भी मैंने आपको एजनसियां बता है उसमें प्रमुक्ष लोगों ने जिन्होंने जारी कर दिया है अभी तक जब तक मैं यह वीडियो रिकार्ड करना हूँ सबसे पहले आपको देने की कोशिस कर रहा हूँ तो देखे किन वोगों ने अपना जारी कर दिया है आनुवान जैसे साम की बात करें जन्की बात तो 377 इन्होंने दिया है NDA और BJP प्लस को मतलब आप जाने लिए एक अलाइंस है और NDA एलाइंस में BJP है और BJP की और सहयोगी पार्टियां है और इंडी एलाइंस एक उसमें कांग्रेस और उसके सहयोगी दल हैं तो इन्होंने बताया है जन की बातने 377 रहेगी बीजेपी की और अंडिये की मतलब की मिला करके और 151 रहने वाली है इंडिया गदबंधन की और 15 जो अन्य है उनकी रहने वाली है जो निर्दली है उनका है इंडिया न्यूज पोलिस टेट की बात करें तो यह 371 दे रहे हैं 125 इंडिया को दे रहे हैं और 477 अन्य को दे रहे हैं रेपब्लिक भारत मैट्रिस की बात करें तो 361 ये दे रहे हैं अंडिया गडबंधन को और 156 दे रहे हैं इंडिया गडबंधन को और 56 दे रहे हैं यहाँ पर पोल आप पोल्स की बात करें, मतलब इनका अगर आप लगाएं, अनुमान लगाएं कि एवरेज निकालें, तो 368 तो कम से कम मिल रहा है किसको BJP और NDA गटबंधन को, और 136 मिल रहा है आपका इंडिया और कांग्रेस गटबंधन को, इंडिया लाइंस को, तो अन्य यहाँ प यह जीत नहीं रहा है, लेकिन मैं फिर से बताओं, कोई जरूरी नहीं है, कि यह सही ही हो जाए, क्योंकि ऐसे 2004 में हुआ था, अटल विहारी बाजपेजी की सरकार थी, और उसके बाद पिर बहुत अन्मान बताय गए थे, कि हाँ, यही सरकार बननेगी, continue होगी, लेकिन महा सरकार बनने के लिए कितना चाहिए, सरकार बनने के लिए जैसा कि आप जानते हो, 50% प्लस वन चाहिए होता है, तो 542 में से 50% यानि आधी सीटों का एक प्लस ज्यादा कर दो, तो वही सरकार के लिए चाहिए होता है, तो 272 सीटे चाहिए होती है सरकार बनने के लिए, यह गलत भी हो सकता है, यह सही भी हो सकता है, इस पर आपकी क्या राहा है, आप हमें कमेंड करके बता सकते हो, यह वो पोल थे जो इन एजनसी ज जारी किया है, अब यह भी द्यान रखने वाली बात है, ऐसा भी नहीं है, कि जैसे कि यह कहे दो कि यह मन गढ़नत चीज़ें क्या हुआ ना जैसे कि मैंने आपको बता है बहुत सारे जंसियां जो है वो लगी रहती है पूरा-पूरा साल-साल भर पूरा सर्वे करने में ओपीनियाद पोल निकालने में तो वो पूरा डेडिकेटर रूप से इसी पर काम करने लगी है तो अब यह ज़्यादा साइंटिफिक होता चाला जा रहा है कि क्योंकि सभी को अपना नाम बनाना होता है मुझे याद है एक बार एबीपी न्यूज का बहुत ज़्यादा अथेंटिक आ गया था इस वेज़ा से सब लोग अगली बार केवल उसी का ज़्यादा द होता है तो ऐसा भी नहीं है कि सब लोग मनगधन्त बता रहे हैं और फिर बताने का मतलब ही क्या है जब तीन दिन बाद रिजल्ट ही आ जाता है तो मनगधन्त बताने से कुछ होगा नहीं तो फिल हाल अब देखना होगा कि यह एक्चुल रिजल्ट से कितना ज़्यादा मै लेमात्र.